नमस्कार मैं हूँ अनील और आप देख रहें MMC नियोज पुर्व प्रधार मंतरी अटल बिहारी बाजपेई के निधन के बाद पूरे देश में सोख सभाएं की जा रही है इसी कड़ी में जनपत गाजपुर में भी आज BJP MLC बिसार सिंचेंचल ने अपने गाजपुर इस्थित कारियाले में बाजपेई जी को सरधांजली दी और उनकी आत्मा की सांती के लिए दो मिनट का मौन रखा MLC ने कहा कि अटल जी हमारे देश के लोखती नेता थे और उनकी बातों को युवा पिड़ी को अधिक से अधिक ग्राल करना चाहिए अटल जी कभी किसी के आगे जुके नहीं और कभी सत्ता के लिए समझोता नहीं किया अटल जी का उत्तप परदेश से खास लगा होता और वो यहां से पांच बार सांसद रहे इसलिए उत्तप परदेश में उनकी चार इसमितियां में चार जगव इसमिति चिन बनाया जाएगा साथ ही उनकी अस्तियों को यहां के सभी पवित्र नज्यों में भी बिशर्जित किया जाएगा अटल जी हमारे नहीं पूरे देश के सबसे लोगप्री निता रहे हैं और उनके हमारी युवा पीड़ी जितना उनको इसमरण करेगी हमारे आने वाली पीड़ियां उनके योगदान उनके बलिदान उनके चेटितर के बारे में चितना जानेगी उतना ही देश हमारा आगे बढ़ेगा उनके उन्होंने जो किया उनके जीवन में जो भी उन्होंने संगर्श किये जिस तरह के उनके कारिकाल थे किसी से जुकना नहीं, किसी से डरना नहीं, अपने कभी सत्ता के लिए समझा होता नहीं करना एक बहतर देश के सब अच्छे कवी थे, आप लोग के बीच के पत्रकार भी थे तो उन्हें जितना याद किया जाए उतना कम है गाजीपुर से अनिल कुमार की रिपोर्ट